नमस्कार दोस्तों, bollywood की सनसनी कह सकते हैं और आजकल सोशल मीडिया पे अपने फोटो अपलोड करके खुद को फेमस कर चुकी हैं उर्फी जावेद। और उर्फी जावेद के बारे में एक बड़ी ही अजब खबर आ रही है और उर्फी जावेद का ये बयान है। उर्फी जावेद जब भी फोटो अपलोड करती है तो बहुत भयंकर रूप से वो ट्रोल होती है सोशल मीडिया पे। लेकिन उर्फी जावेद ने एक स्टेटमेंट जारी करके ये खुलासा किया है कि वो भागवत गीता आजकल पढ़ रही हैं और उन्हें जो लोग ट्रोल करते हैं सोशल मीडिया पे वो ज़्यादातर मुस्लिम है। और उन्होंने खुलासा किया है कि मैं किसी भी मुस्लिम से शादी नहीं करूंगी। बहुत बड़ा बयान है कि एक मुस्लिम होते हुए उर्फी जावेद उन्होंने इस बात का ध्यान रखा है कि हमें भागवत गीता पढ़ना है और मुस्लिम उन्हें ट्रोल करते हैं, इसलिए मुस्लिमों से वो शादी भी नहीं करना चाहती हैं। उनका ये कहना है कि सोशल मीडिया पर मुझे ट्रोल करने वाले ज़्यादातर लोग मुस्लिम हैं। इन दिनों मैं हिंदू धर्म के तार्किक पहलुओं के बारे में जानने के लिए भागवत गीता पढ़ रही हूँ और ये बातें उन्होंने एक इंटरव्यू में कही है जो कि काफ़ी ही बड़ा एक बयान है। और उर्फी ने यह भी कहा है कि मुस्लिम मर्द हमेशा महिलाओं को कंट्रोल में रखना चाहते हैं। मुझे ट्रोल करने वाले भी ज़्यादातर लोग मुस्लिम होते हैं, वे लोग नफरत भरे कमेंट करते हैं। यही वजह है कि मैं इस्लाम में यकीन नहीं रखती हूँ, मैं किसी धर्म को फॉलो नहीं करती हूँ। और उर्फी का ये कहना है कि हर इंसान को किसी भी धर्म का पालन करने की आज़ादी होनी चाहिए। मेरे पिता बहुत ही छोटी सोच रखने वाले इंसान थे। जब मैं सत्रह साल की थी तभी पिता ने मुझे मेरे भाई बहन माँ को छोड़ दिया। मेरी माँ बहुत धार्मिक थी, लेकिन उन्होंने कभी हम पर भी धर्म को थोपा नहीं। उर्फी ने यह भी कहा कि मेरे भाई बहन इस्लाम मानते हैं, लेकिन मैं नहीं मानती। भाई बहनों ने मुझ पर कभी इस्लाम मानने के लिए दबाव नहीं डाला। आप अपनी पत्नी और बच्चों को धर्म अपनाने का दबाव नहीं डाल सकते। यह दिल से आना चाहिए, वरना न तो आप खुश होंगे, नहीं अल्लाह खुश होंगे। और उर्फी ने यह भी कहा है, मुझे हिंदू धर्म के तार्किक पहलुओं के बारे में और ज़्यादा जानने की इच्छा है। किसी भी चीज़ की अति से मुझे बेहद नफरत है, इसलिए मैं इस समय भागवत गीता जैसी पवित्र किताब से अच्छी बातें सीखना चाहती हूँ और सीख रही हूँ। ये एक बहुत ही बड़ा बयान है उर्फी जावेद, जो कि अपने फोटो वीडियो से हमेशा मशहूर रही हैं, हमेशा ट्रोल होते रहती हैं क्योंकि उनके फोटो और वीडियो काफ़ी ही भड़कीले होते हैं। अब उनका ये बयान आया है कि ये सारे जो लोग मुझसे नफरत करते हैं वो मुस्लिम हैं और मुस्लिम अपने अपने घर की औरतों को कंट्रोल में रखना चाहते हैं, यानी कि आज़ादी नहीं है। जो बातें हम कहते हैं कि इस धर्म में आज़ादी की कमी है, वो बातें उर्फी जावेद ने खुद आकर के कहा है। और चलिए, ये बहुत बड़ा बयान है और उर्फी जावेद का स्वागत है। मैं अगले कुछ वीडियो में और आपको इनके बारे में अपडेट दूंगा। जय हिंद, जय भारत।